Shut up and sit down.
तो चलिए आइए अब हम लोग LESSON 18 पढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे पूर्ण वर्तमान काल, आसन्न भूतकाल, Present Perfect Tense. तो आइए हम लोग Present Perfect Tense देखते हैं। लुक एट द फॉलोइंग, पहले कुछ सेंटेंसेस देखिए, फिर हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। सूर्य अस्त हो चुका है, द सन हैज सेट। सूर्य अस्त हो चुका है, द सन हैज सेट। मैंने लिखा है, आई हैव रिटन। मैंने लिखा है, आई हैव रिटन। अब देखिए यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट में हैव और हैज़ का इस्तेमाल होता है, ठीक है। आई हैव होता है, ही के संग हैज़ होता है, शी हैज़, इट के संग हैज़ होता है, you have, we have, they have, ठीक है। अभी हम लोग सेट देखेंगे तो आपको ये और डिटेल्स में समझ में आएगा। तुमने बाघ देखा है, you have seen a tiger. उसने खेला है, ही हैज़ प्लेड। सीता ने मेरी मदद की है, Sita हैज़ हेल्प्ड मी। कॉन्सेप्ट देखिए, ऊपर के वाक्यों की हिंदी क्रियाओं के अंत में चुका है, या है, ही है, ये है, आ है इत्यादि लगा हुआ है। इनसे बोध होता है कि कोई कार्य अभी अभी समाप्त हुआ था। तो Present Perfect Tense में क्या है, ये काम पूरा हो गया है लेकिन जस्ट अभी ही हुआ है, ठीक है। अंग्रेजी में इनका अनुवाद हैज या हैव प्लस वर्ब का तीसरा फॉर्म, ठीक है, द्वारा होता है। अर्थात थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हैज प्लस वर्ब का तीसरा फॉर्म तथा अन्य सब्जेक्ट के साथ हैव प्लस वर्ब का तीसरा फॉर्म। देखिए ये चीज़ हम आपको हैज और हैव में यहाँ बताए थे, ध्यान से कॉन्सेप्ट देखिए। देखिए first person singular he she it के संग हैज लगा है, बाकी यू वी दे के संग हैव है, आई के संग हैव है, ठीक है। आगे देखिए, वह नहीं आया है, ही हैज नॉट कम। रामू ने मुझे गाली नहीं दी है, Ramu has not abused me. अब यहाँ पे आपको एक और चीज़ समझना होगा। देखिए हैज नॉट, इसका शॉर्ट फॉर्म है हैजंट, हैव नॉट का शॉर्ट फॉर्म है।
हैवेंट। ठीक है, Present Perfect Tense के नेगेटिव सेंटेंस में हैज़ और हैव के बाद नॉट लगाया जाता है, अर्थात हैज़ और have plus not plus verb का थर्ड फॉर्म। आगे देखिए, क्या उसने अपनी गाड़ी बेच दी है? Has he sold his car. क्या तुमने मिस्टर प्रसाद को देखा है? Have you seen mister Prasad. अब इसमें एक कॉन्सेप्ट समझिएगा, ही के संग हैज़ लगता है, क्वेश्चन जब बनाएँगे तो हैज़ आगे आ जाएगा तो हैज़ ही हो जाएगा। इसी तरह यू के संग हैव लगता है, क्वेश्चन में हैव आगे आ गया तो have you. Present Perfect Tense के इंटरोगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट के पहले हैज़ और हैव का प्रयोग किया जाता है, अर्थात हैज़ और have plus subject plus verb का थर्ड फॉर्म। आगे देखिए, क्या वह वहाँ नहीं गया है? Has he not gone there? Hasn't he gone there? हम आपको आगे बताए थे हैज़ नॉट का शॉर्ट फॉर्म हैजंट होता है। क्या वे आ-, आज नहीं टहले हैं? Have they not walked today? Haven't they walked today? तो इस तरह से भी हम लोग कह सकते हैं। कॉन्सेप्ट देखिए, इस टेंस के नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हैज और have plus subject plus not plus verb का थर्ड फॉर्म या हैज और have plus N apostrophe T, जो कि हैज नॉट का short form hasn't, have not का short form haven't, plus subject plus verb का थर्ड फॉर्म लगता है। ठीक है, देखिए वर्ब का फर्स्ट फॉर्म थर्ड फॉर्म इतना आपको नहीं सोचना है। एग्जाम्पल्स जब कराऊँगा ध्यान से वीडियो को पहले पॉज करिए, खुद से सेंटेंसेस बनाइए कॉपी में, संग संग मैं अभी आपको आंसर देता जाऊँगा, मिलाते जाइए, ठीक है, ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाए। ये जो सेट है इंग्लिश ट्रांसलेशन का जो हम लोग कर रहे हैं, इसमें टोटल 97 वीडियोस है, लाइन से सब देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको सीखने मिलेगा। आगे देखिए, मैंने क्या किया है? What have I done. Hari कहाँ गया है? Where has Hari gone. तुमने क्यों लिखा है? Why have you written. Sita ने कब मदद की है? When has Sita helped. अब देखिए आई के संग have, Hari has, you have, Sita has. Hari he के जगह इस्तेमाल हुआ, सीता शी के जगह, ठीक है। इन वाक्यों की बनावट है, पहले क्वेश्चन what हो, where, where, why, when plus has और have plus subject plus main verb का तीसरा रूप, ठीक है। सेंटेंसेस बनाएँगे, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो आइए अब हम लोग एक्सरसाइज करते हैं। Exercise 18, ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। मैंने श्याम को देखा है, तो इसका क्या होगा? आई के संग हैव लगता है, I have seen श्याम, ठीक है। वह गया है, वह मतलब अब देखो यहाँ ही हो सकता है तो यहाँ पे ही हैज़ गॉन, या हम लोग कह सकते हैं अच्छा गया है तो तब शी नहीं होगा, अगर गई है होता तो शी होता। आगे देखिए, तुमने कहानी लिखी है, इसका होगा तुमने कहानी लिखी है, यू हैव क्या की है, लिखी है, रिटन क्या लिखी है, कहानी, the story, you have written the story. मैंने सुना है, सुना मतलब हियर, कौन सुना है, मैंने, आई हैव, हियर का थर्ड फॉर्म जो होता है हर्ड होता है, आई हैव हर्ड। वह जीत चुका है, ही के संग हैज लगेगा, विन का वन हो जाएगा third form, he has won. उसने चाय पी है, शी हैज ड्रंक, पी, पीना मतलब ड्रिंक, ड्रिंक का थर्ड फॉर्म ड्रंक। क्या पिया है, चाय, शी हैज ड्रंक टी। सूर्य डूब चुका है मतलब सूर्य अस्त हो चुका है, the sun has set. Set का तीनों फॉर्म सेट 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 ही होता है। वह मुझे भूल गया है, भूल जाना मतलब forget, he has forgotten me, ठीक है। आगे देखिए, हरी ने मुझसे लड़ाई की है, Hari has fought with me, Hari has quarrelled with me, ठीक है। आगे देखिए, उसने कलम तोड़ी है, he has broken the pen. वह पटना गया है, he has gone to Patna. तुमने यह काम किया है, you have done this. मैंने पेड़ काटा है, I have cut the tree. आपने पैसा लौटा दिया है, you have returned the money. आगे देखिए, उसने नई किताब खरीदी है। He has bought a new book. डाकिया नहीं आया है। The postman hasn't come. Has not का शॉर्ट फॉर्म hasn't. राम ने कलम नहीं खोया है। Ram has not lost the pen. आगे देखिए, उसने मेरी सहायता नहीं की है। He has not helped me. और इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं, he hasn't helped me. उन लोगों ने मुझे नहीं बुलाया है। Those people have not called me. आगे देखिए, यह किताब मैंने नहीं पढ़ी है। I have not read this book. या शॉर्ट फॉर्म लिख सकते हैं, I haven't read this book. तुमने चित्र नहीं खींचा है। You have not drawn the picture. क्या तुमने उसे देखा है? Have you seen him? क्या मिस्टर सिन्हा ने मकान बेचा है? Has Mister Sinha sold the house? क्या शिक्षक ने रामू को पीटा? Did the teacher beat Ramu? आगे देखिए, क्या तुम्हारे पिताजी ने यह कहा है?
Has your father said this? क्या तुम्हारी बहन स्कूल गई है? Has your sister gone to school? आगे देखिए, मैंने कलम को टेबल पर नहीं रखा है। I have not put the pen on the table. क्या आपने शेर नहीं देखा है? Have you not seen a lion? क्या उसने दरवाज़ा नहीं खोला है? Has he not opened the door? आगे देखिए, क्या मैंने आज रेडियो नहीं सुना है? आगे देखिए, Haven't I listened to the radio today? क्या वह नहीं चिल्लाया है? Has he not shouted? क्या रमेश जापान से आया है? Has Ramesh come from Japan? तो इस तरह से ये सब सेंटेंसेस बनते हैं। ध्यान से देखिए कैसे बनाया जा रहा है। क्या उसने नई किताब लिखी है? Has he written a new book? क्या उसने अपना काम समाप्त कर लिया है? Has he finished his work? आगे देखिए, क्या उसने शादी नहीं की है? Isn't he married? और देखिए, लड़का के लिए आप ही लगाएंगे, लड़की के लिए isn't she married?
क्या मेरे पिताजी अब तक नहीं सोए हैं? Hasn't my dad slept yet? क्या मैंने अपना सबक बना लिया है? Have I done my lesson? क्या तुम बाजार नहीं गए हैं? Have you not gone to the market? Or haven't you gone to the market? आगे देखिए, वह कहाँ गया है? Where has he gone? वे कब लौटे हैं? When have they returned? उन्होंने इसे क्यों खरीदा है? Why उन्होंने इसे क्यों खरीदा है? Have they bought it? आपने कैसे चाय बनाई है? How did you make tea? आगे देखिए, उसने किसे मदद की है? Whom has he helped? Ramu ने क्या किया है? What has Ramu done? तुमने इस लड़के को कहाँ देखा है? Where have you seen this boy? Ramesh ने कब पत्र लिखा है? When did Ramesh write the letter? Rakesh ने क्यों गाड़ी बेची है? Why has Rakesh sold the car? आज हम लोगों ने क्या किया है?
What have we done today? शिक्षक ने इस सवाल को कैसे बनाया है? How has the teacher done this sum? ठीक है।